अस्सलामुअलैकुम, I hope everyone is doing great. आज हम जम्मू एंड कश्मीर जीके का एक और टॉपिक करेंगे जो कि है history of Jammu and Kashmir and it is one of the most important topics. लेकिन इस टॉपिक को हम वन शॉट में कंप्लीट नहीं कर पाएंगे because ये बहुत लेंथी टॉपिक है। तो इसके लिए मैंने ये सोचा है कि इस टॉपिक को हम दो वीडियोस में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। और आज मैंने वाइट बैकग्राउंड यूज़ किया है because one of the student suggested to use white background because black background जब मैं यूज़ करता हूँ तो उन्होंने बोला कि स्टूडेंट्स को थोड़ी बहुत डिफ़िकल्टी होती है टेक्स्ट को रीड करने में। ऑल राइट, तो बिना किसी देर के we will start the topic. सबसे पहले हम देखेंगे important books that help us to trace the history of Jammu and Kashmir. कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स जिससे हमें हेल्प होती है history of Jammu and Kashmir को जानने में। पहली बुक कौन सी है? पहली बुक है Nilmath Puran and it is also known as Mahatmya, ठीक है। It is an ancient text from Kashmir which contains information on its history, geography, culture and folklore. It was written by some Kashmiri Brahmin between 6th and 7th century AD और इसमें 1453 वर्सेस हैं in total. And Nilmath Puran it was used by Kalhana as one of the sources of his history. जब कल्हना ने राज तरंगिनी लिखी, ठीक है, उस टाइम पे उन्होंने नीलमठ पुराण को कंसल्ट किया और वहां से उन्होंने बहुत इंफॉर्मेशन, बहुत इंफॉर्मेशन वहां से ले ली, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। एक और बुक किताबुल हिंद, इसको किसने लिखा? इसको लिखा अल बरूनी ने। And Al Biruni he was the court astrologer of Mohammad Ghazni और महमूद गजनी और मोहम्मद गजनवी, तीनों नाम इन्हीं के हैं। ये कौन थे? मोहम्मद गजनवी और Mahmud Ghazni. He was king of Ghazni, he was king of Ghazni from 971 AD to 1030 AD. 971 से 1030 एडी तक he was the king of Ghazni. और ही इज, ये जो किंग है मोहम्मद गजनवी, इन्होंने इंडिया पे सबसे ज़्यादा बार अटैक किया है। Only invader to have attacked India 17 times. Mohammad Ghaznavi ने इंडिया पे 17 बार अटैक किया है बिटवीन 1000 एडी टू 1027 एडी। 27 सालों में 17 बार मोहम्मद गजनवी ने इंडिया पे अटैक किया है। और अलबरूनी ने, अलबरूनी ने इनके साथ बहुत बार इंडिया विजिट किया है।
जब ये इन्वेजन्स पे आते थे यहाँ पे इन्वेड करने के लिए, अलबरूनी इनके साथ आते थे, ठीक है, बहुत बार। और ये भी कहा जाता है कि जो गुजरात में फेमस सोमनाथ टेम्पल है, महमूद गजनवी ने उसको भी डिस्ट्रॉय किया था और उसको भी लूटा था, ठीक है। और ये जो अलबरूनी है, ही travelled to the Indian subcontinent and इन्होंने एक बुक लिखी जिसका नाम था, अभी हमने देखा, किताबुल हिंद या तारीखुल हिंद in the year 1031 AD, ठीक है। और इस, इस बुक की जो लैंग्वेज है वो है अरेबिक। ऑल राइट, राजतरंगिणी जिसकी मीनिंग होती है रिवर ऑफ किंग्स, ये सबको पता है कि it is a historical chronicle particularly the kings of Kashmir, लेकिन इसमें नॉर्थ वेस्टर्न इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बारे में भी इंफॉर्मेशन है। It was written in Sanskrit by Kashmiri historian Kalhana in the twelfth century AD during the reign of Jayasimha. Jayasimha king थे और इनके ही दौर में ट्वेल्थ सेंचुरी 1148 से 1150 तक राजतरंगिणी को कल्हना ने लिखा, ठीक है। और इसकी किस लैंग्वेज में लिखा? संस्कृत में। किस बादशाह के दौर में? जयसिम्हा, ठीक है। ये एक बार ऑलरेडी jkssb ने क्वेश्चन पूछा है कि Rajatarangini, Kalhana wrote Rajatarangini during the reign of which king. All right, इस राजतरंगिणी में 7826 वर्सेस हैं इन टोटल, और इन वर्सेस को डिवाइड किया गया है 8 बुक्स में, और हर किसी बुक को तरंगा बोलते हैं, ठीक है। पहली English translation of Rajatarangini it was carried out by M Aurel Stein. First English translation of Rajatarangini was carried out by M Aurel Stein. और जो फर्स्ट किंग है जिसको कल्हना ने मेंशन किया है, अ, उसका नाम है Gonanda first, and he was killed by Bhim. Bhim कौन थे? भीम थे जो, अ, पांडवास थे, पांच भाई थे, उनमें से एक का नाम था Bhim, and he was the younger brother of Yudhishthira, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। जो ये पांडवास थे इनमें पांच भाई थे, एक का नाम क्या था? युधिष्ठिरा या युधिष्ठिरा, दूसरे का नाम था भीम, तीसरे का नाम था अर्जुन, एक और का नाम था नकुल, और जो पांचवा था उसका नाम था सहदेव। युधिष्ठिरा, भीम, अर्जुन, नकुल एंड सहदेव, ठीक है। और इन, इन्होंने किन के साथ लड़ाई की? इन्होंने यानी कि पांडवाज ने लड़ाई की किन के साथ? जो इनकी एक्सटेंडेड फैमिली थी कौरवाज, ठीक है, इनके साथ उन्होंने लड़ाई की। और इस लड़ाई पे एक एपिक, अ, जो लिखी है वेद, वेद व्यास ने, और उस एपिक का नाम है महाभारता। ठीक है, यानी कि महाभारता में पांडवाज और कौरवाज के बीच में जो कुरुक्षेत्र वॉर हुआ था उसी का जिक्र है। और महाभारत एपिक को किसने लिखा है? वेद व्यास ने। ठीक है, और ये भी आपको याद रखना है, पांच पांडवाज के नाम क्या थे? युधिष्ठिरा या युधिष्ठिरा, और भीमा या भीम, अर्जुना या अर्जुन, नकुला या नकुल, सहदेवा या सहदेव। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ऑल राइट, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये क्या है? During the reign of Zainul Abidin, Jona Raja authored a sequel of the same name, यानी कि राज तरंगिणी का सीक्वल जैनुल आबिदीन के टाइम पे लिखा गया। किस, किसके, किसने लिखा? जोना राजा ने। एंड इसका नाम फिर बाद में पड़ गया द्वितीय राज तरंगिणी या सेकंड राज तरंगिणी। ठीक है, and it gives an account of Kashmir from 1150 to eleven hundred and, <clears throat> 1459। ठीक है, ये आपको बहुत, ये आपको याद रखना है बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। During the reign of Zainul Abidin, Jona Raja authored a sequel of the same name also known as Dwitiya Rajatarangini. ठीक है, और जब जोना राजा की डेथ हुई इन 1459, जो जोना राजा के डिसाइपल थे श्रीवर पंडिता या श्रीवर, ही कंटिन्यूड हिज वर्क और उसने उसका नाम, उसने अपनी वर्क का नाम दे दिया तृतीय राजतरंगिणी या third Rajatarangini, and it gives an account of Kashmir from 1459 AD to 1486 AD। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी कि राजतरंगिणी को लिखा कल्हणा ने। अगर कभी क्वेश्चन आएगा कि द्वितीय राजतरंगिणी को किसने लिखा तो उसको लिखा जोना राजा ने। अगर कभी क्वेश्चन आएगा कि तृतीय राजतरंगिणी को किसने लिखा तो उसको लिखा श्रीवर पंडिता ने। ठीक है, एक और, अ, राइटर जिनका नाम था सुक्का, ठीक है, ही extended Praja Bhatt's work resulting in Chaturth Rajatarangini, यानी कि सुक्का ने प्रजाभट्ट की, प्रजाभट्ट का जो काम था उसको एक्सटेंड किया और, अ, एक बुक लिखी जिसका नाम पड़ गया चतुर्थ राजतरंगिणी या फोर्थ राजतरंगिणी। ठीक है, और इसकी जो सुक्का की बुक है it ends with the arrival of Asaf Khan in Kashmir. जब नूरजहां के भाई असफ खान कश्मीर आए, जो ये चतुर्थ राजतरंगिणी है ये वहीं पे खत्म होती है जब असफ खान कश्मीर में आए। उसके बाद इसमें एडिशन हुआ और उस एडिशन में मुगल एम्परर अकबर जब कश्मीर आए थे उसका जिक्र है, और उसके बाद जो कश्मीर में हुआ उसका भी जिक्र है। ठीक है, एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है, <clears throat> Translation of a portion of Rajatarangini was done in Persian on the order of Sultan Zainul Abidin. क्या मैंने बोला? मैंने बोला कि translation of a portion of Rajatarangini was done in Persian on the order of Sultan Zainul Abidin. ठीक है, और सुल्तान जैनुल आबिदीन ने इस वर्जन का नाम रखा, क्या रखा? बहरुल अस्मार और द सी ऑफ टेल्स। ठीक है, और उसके बाद जब उसके बहुत सालों बाद जब अकबर आए, उन्होंने मुल्ला अब्दुल कादिर बदायूनी को बोला कि आप इस वर्जन को रिवाइज करो और इसकी ट्रांसलेशन को कंप्लीट करो। ठीक है, अगर कभी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि हु रोट बहरुल अस्मार और द सी ऑफ टेल्स, तो आपका आंसर होना चाहिए मुल्ला अब्दुल कादिर बदायूनी। ठीक है, या कभी अगर क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कि, अ, on the orders of whom translation of a portion of Rajatarangini, uh, in Persian was carried out, तो उसका आंसर क्या आएगा? उसका आंसर आएगा जैनुल आबिदीन। ठीक है, and an abridged word edition of the Rajatarangini in Persian was brought out by Haider Malik of Chadoora during the reign of Jahangir and he named it Tarikh Kashmir. ठीक है, एक और मतलब कट छांट के राजतरंगिनी में से ही हैदर मलिक जो चाडूरा के थे जहांगीर के टाइम पे, उन्होंने एक बुक लिखी जिसका नाम पड़ गया तारीख कश्मीर। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तारीख हसन, इसको किसने लिखा? पीर गुलाम हसन खुईहामी, और ये बुक है 3 वॉल्यूम्स पे, it is based on 3 volumes. ठीक है, and it is the only source for the lost kings of Kashmir and based on Ratnakar Puran, जो कि किसने लिखी है? पंडित रत्नाकर ने जो बुक लिखी है, it is based on, it is based on that. यानी कि Tarikh Hasan is based on Ratnakar Puran. Ratnakar Puran को किसने लिखा था? पंडित रत्नाकर ने। And it is the only source for the lost kings of Kashmir. जब कश्मीर की हिस्ट्री को ट्रेस करते हैं तो कुछ जो बीच में कुछ पोर्शन मिसिंग है जिसमें बहुत सारे किंग्स का नाम नहीं है, और लेकिन तारीख हसन जब हम पढ़ते हैं जो, जो लॉस्ट किंग्स हैं उनकी डिटेल वहां पे दी हुई है, उनके सारे नाम दिए हुए हैं तारीख हसन में। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तुजुकी जहांगीरी और Jahangir Nama, it is the autobiography of Mughal emperor Nooruddin Mohammad Jahangir. ठीक है, यानी कि जहांगीर नामा ऑटोबायोग्राफी है मुगल एम्परर जहांगीर की, and it was written in Persian. ठीक है, जो इनके ग्रेट ग्रैंडफादर थे बाबर, उन्होंने भी लिखा था क्या? उन्होंने लिखा था बाबरनामा। लेकिन जो जहांगीर ने जहांगीर नामा लिखा या तुजुकी जहांगीरी लिखी, उसमें हिस्ट्री भी है, उसमें, अ, डिटेल्स भी किसके रिगार्डिंग है, art, politics and information about the family of Jahangir as well. यानी कि तुजुकी जहांगीरी में हिस्ट्री भी है, जहांगीर ने उसमें आर्ट के बारे में भी लिखा है, पॉलिटिक्स के भी, पॉलिटिक्स के बारे में भी लिखा है एंड उसकी फैमिली के बारे में भी लिखा है।
Gulabnama written in Persian by Diwan Kriparam. Gulabnama को लिखा दीवान कृपाराम ने in Persian language and Diwan Kriparam he was the Maharaja's private secretary. Maharaja Gulab Singh के private secretary and son of Diwan Jwala Sahay जो महाराजा के प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। And Gulabnama is the history of Dogras. Gulabnama is the history of Dogras in general, लेकिन it is a comprehensive biography of Maharaja Gulab Singh, ठीक है। Gulabnama in general is history of Dogras, लेकिन in particular it is a comprehensive biography of Maharaja Gulab Singh. यानी कि डोगराज के बारे में हिस्ट्री में, डोगराज की हिस्ट्री के बारे में भी गुलाबनामा में इंफॉर्मेशन है, लेकिन particularly it is a comprehensive biography of Maharaja Gulab Singh, ठीक है। लिखा किसने? दीवान कृपाराम। किस लैंग्वेज में? पर्शियन में। और दीवान कृपाराम कौन थे? He was Maharaja Gulab Singh private secretary and son of Diwan Jwala Sahay. All right. एक और इंपॉर्टेंट बुक अकबरनामा, इसको लिखा अबुल फजल ने। आईन अकबरी, इसको लिखा, इसको भी लिखा किसने? अबुल फजल ने। The Valley of Kashmir, it is a book by English writer Sir Walter Roper Lawrence, ठीक है। वैली ऑफ कश्मीर बुक को लिखा किसने? एक इंग्लिश राइटर थे जिनका नाम था सर वॉल्टर रोपर लॉरेंस, और ये इन्होंने इंडियन सिविल सर्विस में भी सर्व किया है जब ब्रिटिश इंडिया <clears throat> हुआ करता था, और इनको first settlement commissioner of Kashmir भी अपॉइंट किया गया था, ठीक है। And the Valley of Kashmir book, it is the summary of Lawrence's visit to Kashmir, ठीक है। जो लॉरेंस हैं, he travelled to almost every corner of the valley and he developed a close affinity with the people. जो यहाँ पे लोकल पीपल हैं, लॉरेंस ने उन, उनके साथ बहुत अच्छा बॉन्ड शेयर करते थे, उनके साथ बैठते थे, उठते थे। और जब हम वैली ऑफ कश्मीर बुक को पढ़ते हैं तो उसमें पीपल ऑफ कश्मीर के बारे में वॉल्टर रोपर लॉरेंस ने बहुत बार लिखा है, ठीक है। और ये बुक डिस्क्राइब करती है geography, culture and in brief the hardships faced by the Kashmiri people under the rule of Dogras, ठीक है। डोगरा के, डोगरा रूल के टाइम पे कश्मीरियों पे कितना जुल्म हुआ, इस बुक में वो भी लिखा है। इस बुक में ज्योग्राफी ऑफ कश्मीर के बारे में भी लिखा है, कल्चर ऑफ कश्मीर के बारे में भी लिखा है, ठीक है। तो ये थी कुछ बुक्स जिनकी हेल्प से हम, हमें हिस्ट्री ऑफ कश्मीर के बारे में पता चलता है, ठीक है। अब हम आते हैं history of Jammu and Kashmir पे। सबसे पहली एम्पायर या डायनास्टी जो हमें पढ़नी है वो है मौर्यन एम्पायर, ठीक है। और ये माना जाता है कि जो ग्रेट मौर्यन एम्पायर एम्पायर थे Ashoka, it is recorded that Ashoka has ruled over Kashmir and it is believed that he was a follower of Buddhism. Ashoka ने क्या किया? He founded the old city of Srinagar, जिसका तब नाम हुआ करता था पुरंदिस्थान, लेकिन अब उसका नाम है पांडरथन, ठीक है। इसने अकबर या Ashoka built many viharas and temples also and he repaired the old shrines. Ashoka ने कश्मीर में विहारास भी बिल्ट किए एंड टेम्पल्स भी बिल्ट किए एंड जो ओल्ड श्राइन्स थे उनको भी रिपेयर करवाया। बुद्धिज्म में, बुद्धिज्म में दो चीजें होती है, एक होती है चैत्या, एक होता है विहारा। चैत्या एंड विहारा। चैत्या क्या होता है? चैत्या होता है प्लेस ऑफ वर्शिप। चैत्या होता है प्लेस ऑफ वर्शिप। और जो विहारा होता है ये क्या होता है? विहारा होता है a place where monks live और, uh, a place where that acts as an accommodation for monks during the rainy season. यानी कि chaitya is a place of worship और विहारा इज अ प्लेस जहाँ पे मॉन्क्स, uh, वो पनाह लेते हैं जब बारिश वगैरह मतलब खराब मौसम होता है बाहर, तो they take, uh, shelter in viharas. ठीक है, यानी कि viharas for, are for accommodation of monks and chaitya is place of worship. ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मुझे याद आ रहा है, वो ये है कि जो बुद्धिज्म है, <clears throat> बुद्धिज्म में फोर नोबल ट्रुथ्स का कॉन्सेप्ट है। बुद्धिज्म में फोर नोबल ट्रुथ्स का कॉन्सेप्ट है। वो क्या है? वो फोर नोबल ट्रुथ्स हैं। जो पहला ट्रुथ है वो ये है कि there is suffering in the world, there is suffering in the world, this is the first truth of Buddhism. ठीक है, यानी कि जो फोर नोबल ट्रुथ्स है उनमें से पहला ट्रुथ ये है कि there is suffering in the world. दूसरा नोबल ट्रुथ, ट्रुथ क्या है? दूसरा ये है कि there is a cause of this suffering. दूसरा नोबल ट्रुथ है there is a cause of this suffering. तीसरा नोबल ट्रुथ, ट्रुथ क्या है? तीसरा है <clears throat> there is an end to this suffering, there is an end to this suffering. ठीक है, और जो चौथा नोबल ट्रुथ है वो है <clears throat> the end to suffering is contained in the eight fold path. The end to suffering is contained in the eight fold path. यानी कि जो सफरिंग है उसका अंत कहां पे लिखा है? उसका अंत एट फोल्ड पाथ को फॉलो करने में लिखा है। और वो एट फोल्ड पाथ <clears throat> क्या है? एट फोल्ड पाथ है, ऊपर ऊपर से बता देता हूं। एक है राइट व्यू, राइट व्यू, एक है राइट स्पीच, एक है राइट एक्शन, एक है राइट लाइवलीहुड, एक है राइट एफर्ट, एक है राइट कंसंट्रेशन, एक है राइट माइंडफुलनेस, एक है, ये कितने आ गए? 1 2 3 4 5 6 7, और एक है राइट लाइवलीहुड। ठीक है, एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं, right view, right speech, right action, right action, right livelihood, right effort, right concentration, right mindfulness. 1 2 3 4 5 6 7, एक मैं भूल गया, यस, एक है राइट इंटेंशन। ठीक है, ये एट फोल्ड पाथ है। बुद्धिज्म में ये माना जाता है कि if you follow this eight fold path, जिसका दूसरा नाम है अष्टांगिका मार्गा, अगर आप ये एट फोल्ड पाथ फॉलो करोगे तो <clears throat> जो आपकी सफरिंग्स है उनका खात्मा हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद जो अशोका थे एट विजेश्वरी यानी कि modern Bijbehara, he built a Shiva temple and he won the heart of the local population, जो मोस्टली लॉर्ड शिवा के वर्शिपर्स थे। ठीक है, उनके लिए इन्होंने एक शिवा टेम्पल बनवाया। <clears throat> इट वाज मजंटिका। मजंटिका कौन थे? He was a celebrated Buddhist missionary and he was deputed to Kashmir and Urvasa to preach the faith of Buddha in those territories. यानी कि मजंटिका को भेजा गया कहाँ पे? कश्मीर में और उर्वसा में, क्या करने के लिए? प्रीच करने के लिए फेथ ऑफ बुद्धा। ठीक है, ह्यूनसैंग ने भी मेंशन किया है arrival of 500 monks in Kashmir, और अशोका ने उनको गिफ्ट किया था क्या? वैली टू संघा। ठीक है, और many Buddhist scholars, missionaries and intellectuals they permanently settled in the valley. ठीक है, और in the course of time जो बहुत लोग यहाँ पे थे उन्होंने एम्ब्रेस किया किसको? बुद्धिज्म को, यानी कि दे स्टार्टेड फॉलोइंग बुद्धिज्म। और ये माना जाता है <clears throat> कि जो लॉर्ड कृष्णा थे वो भी कश्मीर आए हैं और लॉर्ड बुद्धा भी कश्मीर आए हैं। एक ऑथर है, उनका नाम है सर चार्ल्स एलियट, उन्होंने अप-, अपनी बुक हिंदुइज्म एंड बुद्धिज्म में लिखा है, क्या लिखा है? उन्होंने लिखा है कि for some 2 centuries after Gautam Buddha's death we have little information as to the geographical extension of his doctrine. लेकिन कुछ Sanskrit versions of the Vinaya they represent him visiting Mathura, north west India and Kashmir. Sir Charles Eliot अपनी बुक हिंदुइज्म एंड बुद्धिज्म में लिखते हैं कि गौतम बुद्ध के 200 साल मरने के बाद बहुत कम इंफॉर्मेशन अवेलेबल है कि जो बुद्धिज्म डॉक्ट्रिन है इसका एक्सटेंशन किस किस जगह पे हुआ, लेकिन बहुत सारी संस्कृत मतलब बुक्स हैं जिनमें ये लिखा है कि गौतम बुद्ध ने मथुरा विजिट किया है, नॉर्थ वेस्ट विजिट किया है और कश्मीर भी विजिट किया है। ठीक है, और after the death of Ashoka his son Jaluka ascended the throne of Kashmir. ठीक है, अशोका के बाद उनके बेटे जालूका गद्दी पे बैठ गए, ठीक है, या राजा बन गए। एंड जो जलुका है इनके बाद कौन आए? किंग दामोदर सेकंड, ठीक है। और ये जो जलुका है, he was a great king who clear the valley of oppressing Mlecchas. Mlecchas एक फॉरेन अनक्लीन ट्राइब थी जो यहाँ पे बहुत जुल्म करती थी और जलुका ने उनको यहाँ से खदेड़ दिया, ठीक है। स्कॉलर्स ये भी मानते हैं <clears throat> कि जो वैली ऑफ कश्मीर है, it was ruled by Indo Greek kings for about 200 years, और 200 सालों के बाद यहाँ पे कुशानाज का रूल स्टार्ट हो गया, ठीक है। और ये प्रूफ कहाँ से मिलता है? ये प्रूफ मिलता है जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे। अलेक्जेंडर कनिंघम कौन थे? He was the founder of Archaeological Survey of India. ये एक इंजीनियर थे ब्रिटिश आर्मी में, और उनके उस, उसके बाद इनका हिस्ट्री और आर्कियोलॉजी में इनका इंटरेस्ट बढ़ गया, and he became an archaeologist and he was the founder of Archaeological Survey of India. इन्होंने ही, किन, किन्होंने? अलेक्जेंडर कनिंघम, इन्होंने ये लिखा है कि हमें क्या मिला? सिल्वर कॉइन्स मिली of As and coins of Indo Scythians on the banks of Vitasta, यानी कि रिवर जहलिम के बैंक्स पे हमें coins of as milli and coins of Indo Scythians मिली, ठीक है। और उससे हमें ये प्रूव होता है कि जो कश्मीर वैली है यहाँ पे इंडो ग्रीक किंग्स ने 200 साल तक रूल किया है, ठीक है। और जो मतलब जो कॉन्टैक्ट था with the Greeks, it is responsible for the beautiful architectural and sculptural, sculptural style of the Kashmiri temples and the coinage of the later Kashmiri kings has also been influenced by this contact. यानी कि जो यहाँ पे आर्किटेक्चर है या जो स्कल्पचर है कश्मीरी टेम्पल्स का, वो, वो इन्फ्लुएंस्ड है किससे? बाय द ग्रीक आर्किटेक्चर, ठीक है। और जो कॉइनेज है उसके बाद जो कश्मीरी किंग्स आए, उन पे भी, उन कॉइन्स पे भी इन्फ्लुएंस है किसका? ग्रीक्स का, ठीक है। ये इसलिए क्योंकि ये माना जाता है कि इंडो ग्रीक किंग्स ने कश्मीर पे 200 साल तक रूल किया है, ठीक है। और 200 सालों के बाद यहाँ पे किस, अ, एम्पायर ने रूल किया? कुशाना एम्पायर या कुशाना डायनास्टी, ठीक है। और कल्हना अपनी बुक राजतरंगिणी में लिखते हैं तुरुष्का किंग्स, ठीक है। और ये माना जाता है, हिस्टोरियंस मानते हैं कि तुरुष्का किंग्स थे वही हैं, कौन से? वही हैं कुशानास, ठीक है। और कल्हना ने जिन तीन किंग्स का नाम मेंशन किया है वो है हुश्का, जुश्का एंड कनिष्का, ठीक है। और ये तीनों kings they are credited with the foundation of a town. Hushka ने ही founded the town of Hushkapura, Jushka founded the town of Jushkapura and Kanishka founded the town of Kanishkapura, ठीक है। यानी कि कल्हना ने राजतरंगिणी में तुरुष्का किंग्स लिखा है, लेकिन हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि वो है कुशाना एम्पायर। और जो तीन किंग्स मेंशन किए हैं कल्हना ने, एक है हुश्का, एक है जुस्का और एक है कनिष्का, और इन तीनों ने ही अपने नाम पे एक एक टाउन फाउंड किया है। हुश्का ने हुश्कापुरा, जुश्का ने जुश्कापुरा एंड कनिष्का ने कनिष्कापुरा। ठीक है, यानी कि हमने अभी देखा कि <clears throat> पहले आए मौर्यन एम्पायर, उसके बाद 200 साल तक यहाँ पे इंडो ग्रीक किंग्स ने रूल किया और उसके बाद आए कुशानास। ठीक है, और फर्स्ट रूलर था इनका कुजुला कडफेसिस, उसके बाद आए विमा कडफेसिस। ठीक है, और विमा कडफेसिस के बाद आए, मतलब जो फेमस इन इनमें किंग थे, उसके बाद वो आए कनिष्का। ठीक है, और जो कनिष्का की एम्पायर थी उस उसकी कैपिटल थी पेशावर। और ये जो कनिष्का है, he held the four great four fourth great Buddhist council at Kundalvan, यानी कि modern day Harwan, where the historical division of Buddhism took place. Kanishka ने फोर्थ ग्रेट बुद्धिस्ट काउंसिल को हेल्ड करवाया कहां पे? कुंदलवन, यानी कि modern day Harwan, where the historical division of Buddhism took place. और कुंदलवन में ही बुद्धिज्म के दो डिविजन्स हो गए। एक डिवीजन का नाम पड़ गया हिनायाना, यानी कि लेसर व्हीकल, एंड दूसरी डिवीजन का नाम पड़ गया महायाना, यानी कि ग्रेटर व्हीकल। ठीक है, हिनायाना जो थे जो है ये आइडल वर्शिप में, जो बुद्धा की आइडल वर्शिप है उसमें बिलीव नहीं करते हैं, और जो महायाना है ये बिलीव करते हैं आइडल वर्शिप ऑफ बुद्धा में। यानी कि हिनायाना वो मानते हैं बुद्धा को एज ए ह्यूमन, और जो उनकी टीचिंग्स है उनको ही ये फॉलो करते हैं। लेकिन जो ये महायाना है ये ग्रुप बिलीव करता है बुद्धा वाज गॉड, और ये उनकी आइडल वर्शिप करते हैं। ठीक है, ऑल राइट। <clears throat> अब हम देखेंगे जो बुद्धिस्ट काउंसिल्स हुई हैं वो कहां कहां पे हुई है। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल, इसको जब मतलब किस किंग ने इसको हेल्ड करवाया? Ajatashatru, he was son of king किसका? बिंबिसार, यानी कि हर्यंका डायनास्टी। और ये कहां पे हुई? राजगृह, यानी कि मॉडर्न सिटी ऑफ राजगीर, ये बिहार में है। ठीक है, और प्रिजाइडेड बाय महाकश्यपा। ठीक है, second Buddhist council it was held by Kalashoka, कहां पे? वैशाली में, और किस डेट? 386 बीसी। ठीक है, और presided by Sabhakami. Third Buddhist council held करवाया अशोका ने, कहां पे? पाटलिपुत्र, और डेट का क्या थी? 250 बीसी। और third Buddhist council was presided by Moggaliputta Tissa. ठीक है, fourth Buddhist council held by Kanishka at Kundalvan, modern day Harwan, किसमें? 72 एडी में, and it was presided by Vasumitra. और इसको किसने डेप्यूट किया था? अश्वघोष ने। और ये जो वासुमित्रा थे, he was a learned Kashmiri, learned Kashmiri Brahmin, यानी कि बहुत विद्वान कश्मीरी ब्राह्मण, बहुत पढ़े लिखे कश्मीरी ब्राह्मण थे ये। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है।
Theravada Buddhist Council in 1871 and Theravada Buddhist Council in 1954, इनको fifth, fifth and sixth Buddhist Council respectively माना जाता है। यानी कि Theravada Buddhist Council in 1871 इसको बोलते हैं fifth Buddhist Council and Theravada Buddhist Council in 1950। Theravada Buddhist Council in 1871 इसको बोलते हैं fifth Buddhist Council and Theravada Buddhist Council in 1954 इसको बोलते हैं सिक्स्थ बुद्धिस्ट काउंसिल। छह के छह बुद्धिस्ट काउंसिल्स कहां पे हेल्ड हुई ये भी आपको याद रखना है। कनिष्का के बाद local weak rulers they continue to govern the state. और उसके बाद कल्हाना ये, ये लिखते हैं कि एक, अ, हुना डायनास्टी के, अ, तोरामना, तोरामना जो किंग थे हुना डायनास्टी के, उन्होंने कश्मीर पे रूल स्टार्ट किया, ठीक है। और उसके बाद एक और किंग आए हुना डायनास्टी के, उनका नाम था मिहिरकुला। उनका नाम क्या था? मिहिरकुला, ठीक है। और कल्हाना ने ये मिहिरकुला के बारे में ये लिखा है कि he was a very cruel king whose approach became known. मतलब जब वो आते थे, मिहिरकुला जब कहीं पे जाते थे, इनके पीछे पीछे thousands of vultures and crows चलते थे हवा में। ऐसा क्यों? क्योंकि जो इनकी आर्मी थी कहीं पे ये किसी को घेर लेते थे और मतलब उनकी मतलब उनको फिर बहुत बुरी तरीके से मार देते थे, और जो वॉल्चर्स और क्रोज थे and they use to feed on the meat of those who were massacred by the army of Mihirakula, ठीक है। अगर आप में से किसी ने एक मूवी आई थी, जहां तक मुझे याद है उस मूवी का नाम था चाइना गेट। ये आई थिंक नाइन्टीज़ की मूवी है, nineteen hundred ninety I think ninety five ninety six की मूवी होगी आई थिंक। एक मूवी आई थी जिसका नाम था चाइना गेट, ठीक है। अगर मे बी आपने, आप में से किसी ने देखी होगी। इस मूवी में जो नेगेटिव रोल था वो प्ले किया था इनका जो एक्टर है उनका नाम है मुकेश तिवारी। आपने इनको गोलमाल में बहुत देखा होगा, वसूली मुकेश तिवारी, ठीक है, वसूली भाई। मुकेश तिवारी ने चाइना गेट मूवी में रोल प्ले किया था जगीरा का, ठीक है। और जगीरा जब, जब भी किसी को मार देते थे तो मतलब मारने के लिए आते थे तो ऊपर से जो वॉल्चर्स और क्रोज थे वो, अ, इनके सर पे मंडना, मंडराने लगते थे, बिकॉज उनको ये पता चलता था कि हमारे लिए शिकार तैयार हो रहा है, Jagira will kill that person और उसके बाद we will feed on the meat of that person. वैसे ही मिहिरकुला जो किंग थे, हुना डायनास्टी के किंग, वो भी बहुत क्रूल थे और जब वो कहीं किसी जगह जाते थे तो आसमान में वॉल्चर्स और क्रोज <clears throat> उनके सर पे मंडराते थे, ठीक है, बिकॉज उनकी जो आर्मी थी वो कहीं पे जाती थी, वहाँ पे They use to cause massacres and उसके बाद जो वॉल्चर्स और क्रोज क्रोज होते थे वो उनके मीट पे मीट पे फीड करते थे, ठीक है। और मिहिरकुला के बारे में ये भी बोला जाता है कि एक बार ये पीर पंजाल पा, पास क्रॉस कर रहे थे, इन्होंने एक एलिफेंट के गिरने की आवाज़ सुनी, यानी कि एक एलिफेंट गिर गया माउंटेन से, ठीक है। <clears throat> इस माउंटेन रिज का नाम जहाँ तक मुझे याद आ रहा है, इसका नाम है हस्ती वंज। ये जो मुगल रोड है वहाँ पे ये एक माउंटेन रिज है, इसका नाम है हस्ती वंज। यहाँ पे एक बार ये बताया, ये कहा जाता है कि एक बार यहाँ से एक एलिफेंट गिर गया और जब वो गिरा तो चिल्लाने की आवाज़ आई और मिहिरकुला को वो आवाज़ इतनी पसंद आ गई कि मिहिरकुला ने ये ऑर्डर किया कि हंड्रेड एलिफेंट्स को इस माउंटेन रिज से फेंका जाए। You can now imagine कि वो कितने क्रूल थे। कोई बुक लिखती है कि हंड्रेड एलिफेंट्स को फेंका गया उस माउंटेन रिज से, हस्ती वंश से, और कोई बुक लिखती है कि थाउजेंड एलिफेंट्स को वहाँ से फेंका गया, because जो मिहिरकुला किंग थे उनको जब एलिफेंट्स को वहाँ से गिराते थे, वो जो चिल्लाते थे, मिहिरकुला को उनकी वो जो चीखने चिल्लाने की आवाज़ थी वो बहुत पसंद आती थी। ऑल राइट, <clears throat> उसके बाद इन हुना डायनास्टी के बाद <clears throat> यहाँ पे <clears throat> दो और जो इंपॉर्टेंट रूलर्स थे वो थे मेघवाहन और प्रवरसेन, ठीक है, प्रवरसेन सेकंड। ये जो मेघवाहन थे, he was a pious and strong ruler और ये बुद्धिज्म, बुद्धिज्म को फॉलो करते थे। He stopped the killing of animals throughout his kingdom. इन्होंने ये ऑर्डर किया कि एनिमल्स और बर्ड्स को मेरे किंगडम में किसी भी जगह किल ना किया जाए, ठीक है। और ये भी माना जाता है कि, अ, किलिंग ऑफ एनिमल्स को रोकने के लिए ही carried out conquests of many countries. बहुत सारी कंट्रीज को इन्होंने कॉन्क्वेस्ट किया एंड रीजन यही था कि he wanted to stop the killing of animals, ठीक है। इनकी क्वीन थी जिनका नाम था अमृत प्रभा एंड इन्होंने क्या बनवाया, इन्होंने बनवाया Amrit Bhavan Vihar for foreign pilgrims and students जो कश्मीर आते थे in large numbers for learning. यानी कि जो मेघवाहन थे इनकी जो क्वीन थी अमृत प्रभा, इन्होंने अमृत भवन विहार बनवाया for foreign pilgrims and students जो कश्मीर आते थे in large numbers for learning, ठीक है। और इनके बाद कौन से किंग आए, प्रवरसेन, ठीक है, जिनके टाइम पे people enjoyed peace and prosperity, ठीक है। ये माना जाता है कि he was a great conqueror जिन्होंने अपनी जो किंगडम है उनकी, अ, किंगडम की बाउंड्रीज को एक्सटेंड किया इन ऑल द डायरेक्शंस, ठीक है।
और ये माना जाता है कि he founded the city of Pravarsenpur, जिसका नाम है मॉडर्न सिटी ऑफ श्रीनगर, ठीक है। और ये माना जाता है कि Pravarasena ruled for 60 years and ये माना जाता है कि ही directly ascended to heavens while worshipping. ये माना जाता है कि वो मरे नहीं हैं, वो सीधा हेवन में गए जब वो वर्शिप कर रहे थे, ठीक है। इसके बाद आती है करकोटा डायनास्टी। करकोटा डायनास्टी के जो फाउंडर है उनका नाम था Durlabhavardhana and he married the daughter of the last Gonanda king and he became king in 527 AD, ठीक है। और जो चाइनीज ट्रैवलर है Hiuen Tsang, he visited Kashmir during the reign of Durlabhavardhana. ये भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कई बार jkssb ने ये क्वेश्चन पूछा है कि Hiuen Tsang visited Kashmir during the reign of which king? During the reign of Durlabhavardhana, ठीक है। दुर्लभवर्धन के बाद उनके जो बेटे थे दुर्लभा का, ही एसेंडेड टू द थ्रोन। और ग्रैंडसन ऑफ दुर्लभा का Lalitaditya Muktapida, he created the empire of the Karkota dynasty. यानी कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट किंग करकोटा डायनास्टी के वो है ललितादित्य मुक्तापिदा, ठीक है। और Lalitaditya he won battle against Yashovarman. Yashovarman कौन थे? He was the king of Kannauj और ललितादित्य ने इनको हराया इन 1740 एडी। एंड ललितादित्य ने किनको हराया? टर्क्स को, तिब्बतियंस को, भूटियाज को, कंबोजस को, इनको भी सबको ललितादित्य मुक्तापिदा ने हराया। और जो मार्तंड सन टेम्पल है कहाँ पे? अनंतनाग में, ठीक है। It shows the memories of Lalitaditya. और Lalitaditya Muktapida he died in the year 760 AD. Lalitaditya के बाद his son Jayaditya ruled the valley. और जयादित्य के बाद <clears throat> जो करकोटा डायनास्टी है, इट इज, इसकी ये माना जाता है कि इसके बाद बहुत वीक रूलर्स आए, यानी कि <clears throat> after Lalitaditya Karkota dynasty saw very weak rulers and <clears throat> इसका डिक्लाइन वहीं से स्टार्ट हो गया, ठीक है। और Kashmir was ruled by 17 kings from Karkota dynasty for 600 years, from 252 AD to 852 AD. और जो लास्ट किंग थे करकोटा डायनास्टी के, उनका नाम था सुखा वर्मा, ठीक है। ये जो ललितादित्य मुक्तापिदा हैं, इससे पहले भी हमने ये डिस्कस किया है, आज भी हम याद करने के लिए ये डिस्कस करेंगे कि he is known as the founder of canal system in Kashmir. Lalitaditya Muktapida is known as the founder of canal system in Kashmir.
He constructed Martand Canal which is 50 kilometers long and this canal takes water from Lidder river near Ganeshpora and irrigates Khawaripora and Dachinipora areas of Mutton. ये हमने इससे पहले भी डिस्कस किया, आज भी हमने याद करने के लिए इस पॉइंट को डिस्कस किया। And Lalitaditya Muktapida is undoubtedly known as Samudragupta of Kashmir. अगर कभी आपसे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि समुद्रगुप्ता ऑफ कश्मीर किसको बोला जाता है, किसको बोला जाता है? ललितादित्य मुक्तापीडा। और ये किस डायनास्टी के किंग थे? ये थे करकोटा डायनास्टी के। ऑल राइट, इसके बाद आती है उत्पाला डायनास्टी। ये माना जाता है कि Avanti Varman was the founder of Utpala dynasty, ठीक है। और जो इस डायनास्टी की लैंग्वेज है वो मानी जाती है संस्कृत थी। The cities of Avantipur and Suyapur were founded during his reign and many Hindu temples dedicated to both Vishnu and Shiva were built. ठीक है, अवंतीपुर सिटी और Suyapur city were founded during the reign of Avanti Varman, ठीक है। और बहुत सारे Hindu temples dedicated to both Vishnu and Shiva they were also built. जो ये जो अवंती वर्मन है, he passed away in a temple at Dal Lake due to a fatal disease. इनको एक बहुत खतरनाक बीमारी हो गई and he died in a temple at Dal Lake. Avanti Varman के बाद he was succeeded by Shankar Varman. Avanti Varman के बाद शंकर वर्मन थ्रोन पे बैठ गए, ठीक है। And Shankar Varman he ruled for eighteen hundred, he ruled from eighteen hundred eighty five, he ruled from 885 to 902 AD. जब शंकर वर्मन की डेथ हो गई तो जो उनकी वाइफ है Sugandha, she became queen regent for her son Gopal Varman, ठीक है। जब शंकर वर्मन की डेथ हो गई, जो सुगंधा थी, जो उनकी वाइफ थी, she became queen regent for her son Gopal Varman. यानी कि गोपाल वर्मन उस टाइम बहुत छोटे थे और वो मतलब फैसले या डिसीजन नहीं ले सकते थे, वो, अ, थ्रोन पे नहीं बैठ सकते थे, और लेकिन किंग वही थे, लेकिन जो डिसीजंस थे वो सारे कौन लेते थे, कौन लेती थी? सुगंधा, यानी कि she became queen regent for her son. और nine hundred four, 904 में when all the successors to the throne died, died, ये जो सुगंधा है she was declared the queen of Kashmir, ठीक है। लेकिन उसको, अ, सुगंधा को डिथ्रोन किया किन्होंने? तांत्रिन सोल्जर्स ने in 906 AD and they installed Partha as monarch. यानी कि सुगंधा जो क्वीन थी उसको डिथ्रोन किया तांत्रिन सोल्जर्स ने इन 906 एडी और उन्होंने पार्था को बिठाया थ्रोन पे, ठीक है। लेकिन जो सुगंधा है she continue to claim the throne of Kashmir, मतलब, मतलब उन्होंने हार नहीं मानी सुगंधा ने, she continue to claim the throne of Kashmir और she lived in Haksapura, present day Ushkur Baramulla. 914 में <clears throat> She went to war against Partha and the Tantrins, लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि she was imprisoned and later killed in a Buddhist monastery. ठीक है, इसके बाद Sema Gupta he ascended the throne और Sema Gupta married Didda. Didda was the daughter of Simharaja. Simharaja कौन थे? He was king of Lohara. ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। लोहारा कहां पे है? लोहारा है वेस्टर्न पंजाब एंड कश्मीर के बीच में। ठीक है, लोहारा कहां पे था? Lohara lies in the Pir Panjal range of mountains on a trade route between western Punjab and Kashmir. ठीक है, ये माना जाता है कि जब सेमा गुप्त को एक बार वो शिकार पे गए थे एंड ही कॉन्ट्रैक्टेड फीवर, उनको बुखार हो गया एंड ही डाइड इन 958 एडी। और उसके बाद जो उनका बेटा था अभिमन्यु सेकंड, वो बहुत छोटा था, इसलिए जो दिद्दा है she acted as regent and effectively exercised whole power. यानी कि अभिमन्यु बहुत छोटे थे, इसीलिए क्वीन दिद्दा जो उनकी मदर थी, she exercised whole power and she was, though she was regent of Abhimanyu second, but she exercised whole power. यानी कि असल में जो किंग था वो था अभिमन्यु सेकंड, लेकिन वो बहुत छोटा था, इसलिए जो सारे फैसले थे, सारे डिसीजंस थे, वो कौन लेता था? वो ले, लेता था क्वीन दिद्दा। ठीक है, और ये भी मान, माना जाता है कि जो दिद्दा है she had considerable influence in the state affairs, तब भी जब सेमा गुप्ता जिंदा थे, यानी कि queen Didda was a very strong woman. जब सेमा गुप्ता जिंदा थे तब भी कंसिडरेबल इन्फ्लुएंस हुआ करता था दिद्दा का इन स्टेट अफेयर्स, मतलब माम, जो भी स्टेट में जो मामले होते थे उनमें दिद्दा का काफ़ी इन्फ्लुएंस हुआ करता था, because she was a very strong woman. ठीक है, अब हमने देखा कि Sema Gupta died and Abhimanyu second वो बहुत छोटा है, इसलिए Didda acted as regent and she exercised sole power. जब ये रीजेंट बन गई किसकी? अभिमन्यु सेकंड की, सबसे पहला काम इसने क्या किया? She got rid of troublesome ministers and nobles. मतलब जो मिनिस्टर्स एंड नोबल्स परेशान करते थे इसको, दिद्दा को, इसने उनको हटाया। ठीक है, और जब इन इन्होंने मिनिस्टर्स को हटाया, दे रेबल्ड अगेंस्ट हर, मतलब रेबेलियन उन्होंने छेड़ दिया और सिचुएशन बहुत टेंस हो गई। दिद्दा मतलब she was close to losing control, लेकिन इन्होंने इधर उधर से सपोर्ट गैदर किया। ठीक है, और दिद्दा ने बहुत रूथलेसनेस दिखाई और जो रेबल्स थे उनको भी मार दिया, जो इनकी फैमिलीज थी उनको भी मार दिया। ठीक है, लेकिन उसके बाद क्या हो गया, 972 में फिर से ट्रबल हो गया। और ट्रबल क्यों हुआ? बिकॉज जो अभिमन्यु थे ही डाइड। लेकिन अभिमन्यु के तीन बेटे थे, एक था नंदीगुप्त, एक था नंदीगुप्त, एक था त्रिभुवन गुप्त एंड एक था भीमा गुप्त। नंदीगुप्त, त्रिभुवन गुप्त एंड भीमा गुप्त। जब अभिमन्यु की डेथ हो गई तो Nandigupta he was settle young and इसकी वजह से क्या हो गया, इसकी वजह से यह हो गया कि दिद्दा फिर से रीजेंट बन गई किसकी, नंदीगुप्त की, ठीक है। और जब Didda when she acted as regent of Nandigupta, इसकी वजह से जो दमारस थे, दमारस कौन थे, दे वर फ्यूडेटरी लैंडलॉर्ड्स, ये बहुत बड़े जमींदार थे, इनको बहुत मतलब इससे प्रॉब्लम होने लगी एंड इन्होंने मतलब प्रॉब्लम क्रिएट करना किसको स्टार्ट कर दिया, दिद्दा के लिए। बहुत सारी दिक्कतें इन्होंने मतलब, अ, दिक्कतें, बहुत सारी दिक्कतें प्रोड्यूस, अ, प्रोड्यूस की किसके लिए, दिद्दा के लिए, ठीक है। लेकिन दिद्दा को पता चल गया। उसके बाद 973 में दिद्दा ने नंदीगुप्त को भी हटा दिया, जो उसका भाई था त्रिभुवन गुप्त उसको भी हटा दिया, ठीक है। और उसके बाद जो इनका सबसे छोटा भाई था भीमा गुप्ता, वो मतलब बन गया सक्सेसर ऑफ थ्रोन, लेकिन ही वाज यंग, इसकी वजह से Didda she again acted as regent of Bhima Gupta, ठीक है। और ये माना जाता है कि दिद्दा को मतलब पावर का नशा हो गया एंड जो, अ, सेमा गुप्ता थे उनके एक काउंसलर थे, उनका नाम था फलुंगा, ठीक है। फलुंगा को पहले दिद्दा ने एग्जाइल किया, ठीक है, लेकिन फिर वापस बुलाया जब उनकी जरूरत पड़ गई दिद्दा को, ठीक है। लेकिन जब फलुंगा की डेथ हो गई तो दिद्दा को मतलब her desire for absolute power became limitless, ठीक है। और दिद्दा का एक लवर था, उसका नाम था टुंगा। टुंगा एक हर्ड्समैन था, यानी कि एक चरवाहा था। इसकी वजह से दिद्दा को एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी मिल गई एंड उन्होंने भी-, भीमा गुप्ता को भी मारने का मतलब प्लान बनवाया और अल्टीमेटली भीमा गुप्ता को भी मरवाया and she assumed unfettered control for herself, और जो टुंगा थे उनको प्राइम मिनिस्टर अपना बनाया, ठीक है। अगर आप ये यहाँ पे देखोगे, पहले अभिमन्यु सेकंड, उस टाइम भी दिद्दा एज क्वीन रीजेंट, उसके बाद नंदीगुप्त इनके बेटे, तब भी क्वीन रीजेंट, उसके बाद त्रिभुवन गुप्त, तब भी दिद्दा क्वीन रीजेंट, उसके बाद भीमा गुप्त, तब भी दिद्दा क्वीन रीजेंट, ठीक है।
All right, Didda ruled from 980 AD until her death in 1003 AD. Didda ने 980 से रूल किया कहां तक? 1003 एडी तक। उससे पहले भी रूल किया लेकिन एज क्वीन रीजेंट। और ये माना जाता है कि इंडिया में, इंडियन हिस्ट्री में बहुत कम फीमेल मोनार्क्स रहे हैं, लेकिन उनमें से एक दिद्दा भी है, ठीक है। और दिद्दा मरने से पहले she adopted ए नेफ्यू जिनका नाम था Sangram Raja to be her heir in Kashmir, यानी कि वो अब गद्दी संभाल ले। And this paved the way for Lohara dynasty in Kashmir. और इस, इसी से ही लोहारा डायनास्टी का, लोहारा डायनास्टी शुरू हो गई कश्मीर में, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। जो दिद्दा है, she is sometimes called the Catherine of Kashmir. And ये जो कैथरीन ऑफ कश्मीर है, ये जो कैथरीन ऑफ कश्मीर है, ये इसको क्यों नाम पड़ गया? Because Russia की एक क्वीन थी जिनको बोलते थे Catherine the great of Russia, जिन्होंने बहुत टाइम तक रूल किया with the help of her favourites, लेकिन <clears throat> जिनको वो बीच-बीच में निकालती रही, अपनी जो उनकी, उनका जो किंगडम था उनको बीच-बीच में निकालती रही, मतलब उनको मारती रही, उनको धोखा देती रही। वैसे ही दिद्दा को भी इसीलिए कैथरीन ऑफ कश्मीर बोला जाता है, because जो इनके मिनिस्टर्स थे उनको भी दिद्दा ने एक एक करके निकाला और फिर मतलब प्लॉटिंग वगैरह करके <clears throat> उनको मार डाला। Suya, he was a respected minister of Avanti Varman, ठीक है। एंड <clears throat> इन्होंने जो इरिगेशन है और वाटर मैनेजमेंट में इसमें बहुत काम किया। And he founded the city of Suyapur, जिसको बाद में सोपोर का नाम पड़ गया, ठीक है। और जो ये डायनास्टी है, कौन सी? उत्पला डायनास्टी। कौन सी डायनास्टी? उत्पला डायनास्टी। इसमें अवंती वर्मन के बाद जो किंग आए जिनका नाम था शंकर वर्मन, इन्होंने ही कश्मीर में, जिसको बोलते हैं कश्मीर में बगैर सिस्टम, इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया है। यानी कि Shankar Varman introduced Begair system in Kashmir. जो ये बगैर है ये कश्मीरी वर्ड है, मतलब या संस्कृत वर्ड है, <clears throat> इसका इंग्लिश में मीनिंग है फोर्स्ड लेबर। अगर कभी मुझे टाइम आया तो इस बगैर पे हम थोड़ा बहुत एक शॉर्ट वीडियो बनाएंगे, उसमें हम ये जानेंगे कि how the people of Kashmir suffered because of this forced labour, ठीक है। यानी कि Shankar Varman was the king who introduced Begair system in Kashmir. All right. इसके बाद लोहारा डायनास्टी, संग्राम राजा, <clears throat> अभी हमने देखा कि दिद्दा ने मरने से पहले संग्राम राजा को <clears throat> बनाया हेयर इन कश्मीर, ठीक है। अभी हमने देखा she adopted a nephew Sangram Raja to be her heir in Kashmir, और इसकी वजह से लोहारा डायनास्टी <clears throat> Kashmir में आ गई।
तो यही यहाँ पे लिखा है, Sangram Raja is considered as the founder of Lohara dynasty, यानी कि लोहारा डायनास्टी के फाउंडर कश्मीर में किन को माना जाता है? संग्राम राजा को, ठीक है। और ये माना जाता है कि Sangram Raja was able to repulse several attacks of Mahmud Ghaznavi, जो हमने आई थिंक पहली या दूसरी स्लाइड पे देखा था कि महमूद ऑफ गजनवी ने 1000 एडी से लेकर 1027 एडी तक इंडिया पे सेवनटीन, 17 टाइम्स अटैक किया था। और कश्मीर में तब उस टाइम कौन थे? संग्राम राजा। इन्होंने भी बहुत सारे अटैक्स महमूद ऑफ गजनवी के मतलब उसका वापस जवाब दिया है और अप-, जो अपना किंगडम है उसको बचाया है महमूद गजनवी से, ठीक है। और इन्होंने एक और किंग थे, उनका नाम था त्रिलोचन पाल, उनको भी हेल्प किया है अगेंस्ट मुस्लिम अटैक्स, ठीक है। ये जो संग्राम राजा थे ये मतलब चोरी छुपे प्लॉटिंग करते थे किन को हटाने के लिए, ये जो दिद्दा के जो लवर थे जिनका नाम था टुंगा, जो एक हर्ट्समैन था, ये मतलब दिद्दा जब मर गई, लेकिन मरने के बाद जो टुंगा थे इन्होंने इनको बहुत पावर मिल गई थी कोर्ट में, ठीक है। He was the prime minister और संग्राम राजा को टुंगा पसंद नहीं था एंड ये इनके पीठ पीछे प्लॉटिंग करते थे and he wanted to remove Tunga, और मतलब इसी प्लानिंग प्लॉटिंग के चक्कर में टुंगा वाज मर्डर्ड। लेकिन इसकी वजह से मतलब जो किंगडम था संग्राम राजा का उसमें हालात नहीं सुधरे, बिकॉज जो टुंगा, टुंगा मर गया, लेकिन टुंगा के मरने के बाद जो लोग कोर्ट में अंदर आए दे वर आल्सो करप्ट, ठीक है, मतलब वो भी संग्राम राजा के मतलब सपोर्ट में नहीं थे। संग्राम राजा का स-, जो बेटा था उसका नाम था हरिराज, ही असेंडेड द थ्रोन, लेकिन ही reigned for only 22 days और उसके बाद वो मर गया। और उसके बाद संग्राम राजा का एक और बेटा था अनंत, उसको बनाया गया किंग ऑफ कश्मीर, ठीक है। अनंत का एक बेटा था जिसका नाम था कलश या कलस, और अनंत की जो वाइफ थी सूर्यामती, सूर्यामती ने एक बार अनंत को मतलब बोला था कि आप ये अपनी थ्रोन छोड़ दो और आप कलश को थ्रोन पे बिठाओ, ठीक है। लेकिन जो किंग था ही मतलब ही प्रूव्ड अनविलिंग, उन्होंने नहीं माना ये सलाह, एंड इसकी वजह से जो सू-, सूर्यमती है और अनंत है इनकी जो रिलेशनशिप है इट सफर्ड, एंड 20 साल तक इनकी जो रिलेशनशिप है उसमें झगड़ा रहा। लेकिन कुछ हिस्टोरियंस ये लिखते हैं कि जो सूर्यमती है she eventually persuaded her husband to abdicate in favour of their son, यानी कि जो सूर्यमती है मतलब कुछ हिस्टोरियंस लिखते हैं कि सूर्यमती ने फाइनली मन, म, मतलब परसुएड किया, मतलब अनंत को ये मानने पे मजबूर कर दिया कि आप थ्रोन छोड़ दो, किसके लिए, अपने बेटे के लिए जिसका नाम था कलश, ठीक है। जब कलश किसमें, जब कलश थ्रोन पे बैठ गया, ठीक है, और जो इसका फादर था अनंत, कलश ने अनंत को बहुत बैडली ट्रीट किया और इसको ये जो किंगडम है वो छोड़ने पे मजबूर कर दिया। और जो अनंत है अलॉन्ग विद his wife और जो उसके कुछ लॉयल फॉलोअर्स थे उनको लेकर वो कहाँ पे बस गया, परनोत्सा, जिसका अभी नाम है पुंछ, ठीक है। लेकिन मतलब इस इंसिडेंट की वजह से जो ये फैमिली है ये काफ़ी बिखर गई and Ananta he committed suicide. इसने क्या किया, एक डैगर लिया और उसको अपने पेट में घुसाया and he ended his life in 1068 AD। और जो इनकी क्वीन है सूर्यमती, she performed सती, और जो इनके हस्बैंड का फ्यूनरल पायर था उसी पे सूर्यमती ने सती परफॉर्म किया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हुआ ये कि <clears throat> जो कलश था ही experience difficulty with his oldest son Harsha, ठीक है, क्योंकि जो हर्षा, हर्षा था ही फेल्ट जो इसका फादर इसको अलाउंस देता है, जो इसका बहुत एक्स्ट्रावेगेंट लाइफस्टाइल है, इसके लिए मतलब ये अलाउंस उसके लिए काफ़ी नहीं है, ठीक है। ये जो हर्षा है ही plotted to kill his own father Kalash, लेकिन इसके फादर को पता चल गया एंड हर्षा वाज इम्प्रिजन्ड, ठीक है। और हर्षा की position as heir it was given, uh, to his younger brother जिसका नाम था उत्कर्ष, ठीक है। यानी कि जो हर्षा थे उनको ये लगता था कि जो पैसा उनका फादर कलश देता था वो हर्षा के एक्स्ट्रावैगेंट टेस्ट्स या एक्स्ट्रावैगेंट लाइफस्टाइल के लिए काफ़ी नहीं है, इसलिए हर्षा ने ये प्लॉट किया कि मैं अपने फादर को मार डालूँगा और मैं थ्रोन पे बैठ जाऊँगा, मैं किंग बन जाऊँगा। लेकिन कलश को पता चल गया और <clears throat> Harsha को जेल में बंद कर दिया गया। और जो मतलब हर्षा सक्सेसर बनने वाला था थ्रोन का, अब उसको सक्सेसर नहीं बनाया गया। He was imprisoned and the throne was given to his brother जिसका नाम था उत्कर्ष, ठीक है। लेकिन उत्कर्ष क्या था, Utkarsh he was already, he was ruler of Lohara dynasty, ठीक है। एक और किंग थे जिनका नाम था Shitiraj. He was son and heir of Vigraharaj. Shitiraj was son of Vigraharaj, ठीक है। और क्षितिराज ने क्या किया, इन्होंने एब्डिकेट किया, एब्डिकेट किया इन फेवर ऑफ उत्कर्ष, ठीक है। क्षितिराज ने एब्डिकेट किया था थ्रोन, किसको दे दिया था, उत्कर्ष को, ठीक है।
इसलिए क्योंकि जो इनका बेटा था क्षितिराज की अपने बेटे से नहीं बनती थी, इसलिए इन्होंने थ्रोन किसको दे दी? उत्कर्ष को दे दी, ठीक है। और उत्कर्ष किसका बेटा था? कलश का। और कलश का एक और बेटा था हर्षा। हर्षा ने प्लॉट किया था अपने फादर को मारने का, लेकिन कलश को पता चल गया, इसलिए हर्षा को इम्प्रिजन किया गया। और थ्रोन पे किसको बिठाया गया? थ्रोन पे बिठाया गया उत्कर्ष को, लेकिन Utkarsh he he was already ruler of Lohara. Lohara में क्या हुआ था, जो क्षितिराज थे इनको अपने बेटे के साथ इनकी नहीं बनती थी, इसलिए उन्होंने थ्रोन पे किसको बिठाया था? उत्कर्ष को, ठीक है। लेकिन उत्कर्ष को क्या हुआ? Utkarsh was disliked and soon deposed, यानी कि उत्कर्ष को लोगों ने पसंद नहीं किया और उसके बाद बहुत सारे जो कोर्ट में बंदे थे उन्होंने प्लानिंग प्लॉटिंग की, conspiracy, they hatched a conspiracy and Utkarsh was deposed, ठीक है। और हाफ ब्रदर कलश के, मतलब जो कलश का बेटा था हर्षा, इसका हाफ ब्रदर था विजय मल्ला, ठीक है। इन इन्होंने प्लाटिंग प्लॉटिंग प्लानिंग प्लॉटिंग करके जो कोर्ट में बंदे थे उनके साथ प्लानिंग करके उत्कर्ष को हटाया थ्रोन से, ठीक है। और उसके बाद उत्कर्ष को इम्प्रिजन किया एंड उत्कर्ष ने फिर जेल में ही सुसाइड करी की and Harsha was made the king of Kashmir, ठीक है। यहां पे मैंने ये बोला कि Harsha was son of Kalash, ठीक है। हर्षा ने प्लॉट किया था कलश को मारने का, लेकिन कलश को पता चल गया, इसलिए हर्षा को जेल में बंद कर दिया गया। उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद हुआ ये कि हर्षा का एक और भाई, छोटा भाई था उत्कर्ष, उसी को बनाया गया किंग ऑफ कश्मीर। लेकिन he was already the ruler of Lohara. Lohara में क्या हुआ था, क्षितिराज वो सन था किसका, विग्रहराज का, लेकिन क्षितिराज ने अपनी थ्रोन किसको दी थी, उत्कर्ष को, क्योंकि क्षितिराज की क्षितिराज की अपने बेटे से नहीं बनती थी, इसलिए उत्कर्ष को बनवाया बनाया गया था रूलर ऑफ लोहारा। लेकिन विजय मल्ला जो हाफ ब्रदर था किसका, हर्षा का, इससे मिलके और जो कोर्ट में नोबल्समैन या मिनिस्टर वगैरह थे उनके साथ मिलके एक कॉन्स्पिरेसी हैच की गई। उस उस कॉन्स्पिरेसी से उत्कर्ष को थ्रोन से हटाया गया और हर्षा को बनाया गया किंग ऑफ कश्मीर। उत्कर्ष को इम्प्रिजन किया गया और जेल में ही उत्कर्ष ने सुसाइड अटेम्प्ट किया, मतलब सुसाइड कमिट कर दिया। Harsha he mercilessly plundered the wealth of his subjects. Harsha ने बहुत लूट खसूट मचाई, ठीक है। और इन्होंने ये भी चाहा कि जो लैंड फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स जो डमारस थे, जो इससे पहले भी हमने देखा, उन्होंने चाहा कि जो लैंडलॉर्ड्स थे लैंडलॉर्ड्स थे डमारास, इनसे भी मैं जो इनके पास लैंड है उनको उसको भी मैं ग्रैब कर लूं, ठीक है। इसकी वजह से क्या हो गया, इसकी वजह से हुआ ये कि जो डमारास थे वो दुश्मन बन गए किसके, हर्षा के, ठीक है।
और हर्षा ने एक बार जो ये भी मतलब ऑर्डर दिया था कि इनको मार दिया जाए, ठीक है। हर्षा का जो अभी हमने देखा हाफ ब्रदर था विजय मल्ला, विजय मल्ला के ही दो बेटे थे Uchchhala and Susalla. Uchchhala and Susalla they were sons of Vijay Malla. ये अब किसके स-, किसके मतलब खिलाफ खड़ा हो गए? ये अब हर्षा के खिलाफ खड़ा हो गए, ठीक है। और ये जो डमार्स थे इनको ऑलरेडी मतलब दुश्मनी थी किसके साथ? हर्षा के साथ। अब इनके साथ डमार्स के साथ मिल गए कौन? मतलब हर्षा का हाफ ब्रदर था विजय मल्ला और इनके दो बेटे थे उछल्ला एंड सुसल्ला, ये दोनों मिल गए डमार्स के साथ and they rose in rebellion against Harsha. और इसी रेबेलियन में एक तो हर्षा का बेटा मारा गया भोजदेव, और उसके बाद हर्षा को भी मारा गया किसमें? 1101 एडी में हर्षा को भी डमार्स ने मार दिया, ठीक है। और इसके बाद ही जो उछल्ला था he was coronated by Brahmans, ठीक है। यानी कि हर्षा के मारने के बाद ही Uchchhala he was made the king of Kashmir, ठीक है। इसीलिए इसको सेकंड लोहारा डायनास्टी क्यों बोलते हैं? क्योंकि जो उछल्ला है यानी कि हर्षा का भाई था विजय मल्ला, और विजय मल्ला के दो बेटे थे उछल्ला एंड सुसल्ला, यानी कि Harsha he was part of, he was part of Lohara dynasty, और जो विजय मल्ला थे ये उनके हाफ ब्रदर थे, इसीलिए इनको बोलते हैं side branch of the Lohara royal line, इसीलिए इसको बोलते हैं सेकंड लोहारा डायनास्टी, ठीक है। And Uchchhala he reigned for a decade, 10 साल तक उछल्ला ने हुकूमत की, और उसके बाद he was assassinated by his enemy Radda at Banihal, ठीक है। उछल्ला को किसने मारा? रद्दा ने, कहां पे? बानीहाल पे, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद एक short period of 3 years के लिए एक रिंचना जो एक, अ, फ्यूजिटिव टिबेटन प्रिंस थे, मतलब तिब्बत से भाग, मतलब भागे हुए एक प्रिंस थे, उन्होंने कश्मीर में 3 साल हुकूमत की, 1320 से 1323 तक, ठीक है। और ये जो रिंचना है, अ, ये माना जाता है कि he was the first Muslim ruler of Kashmir, he was the first Muslim ruler of Kashmir. पहले ये he was a follower of Buddhism, लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि कश्मीर में एक सेंट थे, जब ये हुकूमत करने आए 1320 से 1323, 3 साल तक इन्होंने हुकूमत की, और इन्होंने बुलबुल इन्होंने बुलबुल शाह, जो बुलबुल शाह थे ये एक मुस्लिम सेंट थे, प्रोमिनेंट मुस्लिम सेंट उस टाइम के, इनसे ये काफ़ी इन्फ्लुएंस हुए और इन्होंने इस्लाम एक्सेप्ट किया। और इनका नाम इस्लाम एक्सेप्ट करने के बाद क्या पड़ गया? रिंचना का नाम, रिंचना का नाम इस्लाम एक्सेप्ट करने के बाद पड़ गया मलिक सदरुद्दीन शाह, मलिक सदरुद्दीन शाह, मलिक सदरुद्दीन शाह। और अगर आपको याद होगा इससे पहले हमने I think important tourist destination of Jammu and Kashmir पे One Shot Video बनाई थी, उसमें मैंने आपको एक बार बताया था कि श्रीनगर में दो जगह फेमस है, एक है बुलबुल लंकर, दूसरा है जोगी लंकर। ये जो बुलबुल लंकर है ये क्या है? ये जो रिंचना है जिनका नाम बाद में इस्लाम एक्सेप्ट करने के बाद पड़ गया मलिक सदरुद्दीन शाह, मतलब बुलबुल शाह ने इनको बहुत इन्फ्लुएंस किया और इन्होंने इस्लाम फिर एक्सेप्ट किया। बुलबुल शाह के लिए ही इन्होंने एक खानका बनवाई और एक खानका के पास में ही एक मतलब एक लंगर खाना भी बनवाया, जहाँ पे जो गरीब लोग हैं या मुसाफिर हैं, ट्रैवलर्स हैं, उनको फ्री में खाना मिलता था, वो भी इन्होंने बनवाया और उसका नाम बाद में पड़ गया Bulbul Lankar. Lankar is a distortion of the word langar, ये हम बाद में भी देखेंगे, लेकिन अभी भी आपको याद रखना है कि बुलबुल लंकर उसको किसने एस्टैब्लिश किया? मलिक सदरुद्दीन शाह, सॉरी मलिक सदरुद्दीन शाह, जिनका पहले नाम हुआ करता था इस्लाम एक्सेप्ट करने से पहले जिनका नाम हुआ करता था रिंचना, और Rinchana he was a fugitive Tibetan prince, ठीक है। इन्होंने भी कश्मीर पे तीन साल हुकूमत की है। उसके बाद रिंचना के बाद <clears throat> Udayan देवा, इन्होंने भी कश्मीर पे हुकूमत की, ठीक है। लेकिन 1313 में Shahmir he arrived in Kashmir with his family. उस टाइम पे यहां पे रूल किसका था? सहदेव का, ठीक है। और आने वाले टाइम में जो शाहमीर हैं, because of his ability he rose to prominence and he became one of the most important personalities, ठीक है। और कश्मीर में सहदेव के मरने के बाद क्वीन कोटा रानी, मतलब she became the queen of Kashmir, ठीक है, और and she ruled for one year. वो किसकी? She was the widow of Sahadev, यानी कि सहदेव के मरने के बाद queen Kota Rani was the last ruler of the Lohara dynasty. और इनके ही कोर्ट में कौन था? Shahmir. And because of his ability and tactic tactics he became one of the important personalities. और हुआ क्या, मौका पाते ही Shahmir murdered Queen Kota Rani somewhere in 1339 AD. He seized power and established the Sultanate with the title of Sultan Shamsuddin, and with this commenced Muslim rule in Kashmir. यानी कि सुल्तान, यानी कि शाहमीर जो हैं, इन्होंने कोटा रानी का मर्डर कर दिया and he seized power and he established the Sultanate with the title of, इन्होंने क्या अपने आप को नाम दिया, इन्होंने अपने आप को नाम दिया सुल्तान शमसुद्दीन। और शाहमीर जब थ्रोन पे बैठे, this commenced the Muslim rule in Kashmir. ये मुस्लिम रूल कश्मीर में उसकी शुरुआत थी जब शाहमीर <clears throat> थ्रोन पे बैठ गए। ठीक है, अब हमने अभी देखा कि शाहमीर ही वाज द, या जिनका दूसरा नाम था Sultan Shamsuddin, he was the founder of Shahmiri dynasty. और इन्होंने किन का मर्डर किया था? Queen Kota Rani. She was the widow of Sahadev. Sahadev मतलब <clears throat> Queen Kota Rani was the last ruler of Lohara dynasty. ठीक है, and during the rule of the dynasty from 1339 to 1561, Islam was firmly established in Kashmir. Shahmiri dynasty 1339 से 1561 तक इनके डायनास्टी के टाइम पे Islam was firmly established in Kashmir. इस्लाम बहुत फैल गया कश्मीर में। ठीक है, सुल्तान शमसुद्दीन या जिनका दूसरा नाम था Shahmir, he was succeeded by his elder son Sultan Jamshed. Sultan Shamsuddin के बाद इनके बेटे थ्रोन पे बैठ गए जिनका नाम था सुल्तान जमशेद, और इन्होंने एक साल और दो महीने तक हुकूमत की। ठीक है, इसके बाद इनको किन्होंने हराया? इसको हराया अपने ही भाई ने, और he ascended the throne as Sultan Alauddin. Sultan जम सुल्तान जो शमसुद्दीन है, इनके बाद आए सुल्तान जमशेद। सुल्तान जमशेद ने एक साल हुकूमत की और एक साल हुकूमत करने के बाद he suffered defeat by his brother, और उसके बाद उसका भाई जिनका नाम था Sultan Alauddin, he ascended the throne. Sultan Alauddin के दो बेटे मतलब किंग्स बने बारी बारी, पहले सुल्तान शिहाबुद्दीन और उसके बाद सुल्तान कुतुबुद्दीन, ये दोनों भी किंग्स बने कश्मीर के। सुल्तान शिहाबुद्दीन ये ओनली शाहमीरी रूलर हैं जिनके कोर्ट में दो हिंदू मिनिस्टर्स थे, एक था कोटा भट्ट और दूसरा उदयश्री। ठीक है, ये माना जाता है कि जो काशगर का यानी कि सेंट्रल एशिया का रूलर था, ये इसने एक बार अटैक किया कश्मीर पे विद लार्ज आर्मी, लेकिन सुल्तान शहाबुद्दीन जो हैं उनके पास ज़्यादा सोल्जर्स नहीं थे, लेकिन फिर भी he fought and defeated the whole army of Kashgar. ठीक है, और इस बैटल के बाद the regions of Ladakh and Baltistan which were under the rule of Kashgar, they came under the rule of Shahmiris. ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
और ये भी माना जाता है कि ये जो सुल्तान शहाबुद्दीन है, he marched towards Delhi and the army of Firoz Shah Tughlaq opposed him on the banks of river Sutlej. यानी कि सुल्तान शहाबुद्दीन इन्होंने मार्च किया था टुवर्ड्स दिल्ली, लेकिन जो फिरोज शाह तुगलक की आर्मी है उन्होंने इनको अपोज किया कहाँ पे, on the banks of river Sutlej. और ये माना जाता है कि battle was motiveless for the Delhi Sultanate, यानी कि फिरोज शाह तुगलक के लिए, इसीलिए peace was concluded between them on the condition that all territories from Sirhind to Kashmir belong to the Shahmiri empire. Because ये जो बैटल था it was motiveless for Firoz Shah Tughlaq, इसलिए पीस वाज कंक्लूडेड। और जो सरहंद और कश्मीर, अ, के बीच में जो टेरिटरीज हैं इन दो को लेकर ये इस ट्रीटी में ये लिखा गया पीस ट्रीटी में कि it belongs to the Shahmiri empire. ठीक है, शहाबुद्दीन ने अपने नाम पे एक टाउन भी बसाया जिसका नाम हुआ करता था शहाबुद्दीनपुरा, अभी उसका नाम है शादीपुर। ठीक है, और Shahabuddin is known as Lalitaditya of medieval Kashmir. इनको इसलिए ललितादित्य क्यों बुलाया जाता है? Because he erected many mosques and monasteries. ठीक है, ऑल राइट। इसके बाद कश्मीर में आए कुतुबुद्दीन। ये भी किसके बेटे थे? ये भी बेटे थे अलाउद्दीन के। अभी हमने देखा सुल्तान अलाउद्दीन के दो बेटे बादशाह बने बारी बारी, पहले सुल्तान शहाबुद्दीन और उसके बाद सुल्तान कुतुबुद्दीन। ठीक है, यानी कि Qutubuddin was also son of Alauddin. और इनके मतलब दौरे हुकूमत में या इनके रेन में एक ही सिग्निफिकेंट चीज़ हुई, वो ये हुई कि Sufi saint Mir Sayyid Ali Hamdani arrived in Kashmir during his reign. ठीक है, और इसके 1380 में Qutubuddin died and he was succeeded by his son Sultan Sikandar, who is also known as Sikandar Butshikan. ठीक है, कुतुबुद्दीन के मरने के बाद इनका बेटा, अ, राजा बना और, अ, उस बेटे का नाम था सुल्तान सिकंदर, जिसका दूसरा नाम है सिकंदर बुतशिकन, यानी कि डिस्ट्रॉयर ऑफ आइडल्स। ये भी मैंने बताया कि उन्होंने बहुत सारे, सुल्तान सिकंदर ने बहुत सारे टेम्पल्स को डिस्ट्रॉय किया था। ठीक है, इसलिए इनका नाम सिकंदर बुतशिकन पड़ गया था। सुल्तान सिकंदर जो थे, he was the sixth ruler of the Shahmiri dynasty. और सुल्तान सिकंदर <clears throat> जो थे, ठीक है, इन्होंने मतलब इनसे पहले बहुत टॉलरेंट कल्चर था कश्मीर में, लेकिन इन्होंने शरिया इंपोज किया कहाँ पे, कश्मीर में। एंड जो ब्राह्मण्स थे they were forcefully, they were forcibly converted, और जो Hindus and Buddhist shrines of worship हैं वो डिस्ट्रॉय की गई। ठीक है, जो संस्कृत लिटरेचर, लिटरेचर था उसको भी मतलब उसमें भी मतलब मिलावट की गई and jizya was imposed for those who objected to the abolition of Hindu rituals. ठीक है, अगर कोई ये जो सुल्तान सिकंदर हैं इन्होंने बहुत सारे जो रिलीजियस प्लेसेस हैं बुद्धिस्ट्स की या हिंदूज की उनको डिस्ट्रॉय किया, ठीक है, और जिजिया इम्पोज किया, यानी कि रिलीजियस टैक्स इम्पोज किया किन पे, अगर कोई हिंदू रिचुअल था और इन्होंने अगर उनको बंद करने का हुक्म दिया था, अगर उन्होंने नहीं माना तो उन पे एक रिलीजियस टैक्स इम्पोज किया गया जिसको जिजिया बोलते हैं, ठीक है। और इन्होंने ही श्रीनगर की जो फेमस जामा मस्जिद है वो बना, बनवाई है। And he also built the Khanqah Molla on the banks of river Jhelum. ये भी आपको याद रखना है, जो श्रीनगर की फेमस जामा मस्जिद है वो भी बनवाई है सुल्तान सिकंदर ने, और जो खानकाह मोअल्ला है on the banks of river Jhelum वो भी किसने बनवाया है, वो भी बनवाया है सुल्तान सिकंदर ने, ठीक है। And Sultan Sikandar died in 1413 AD, and इनके बाद इनका जो बड़ा बेटा था Mir, he was appointed as the sultan, और उन्होंने अपने आप को नाम दिया क्या, उन्होंने अपने आप को नाम दिया अली शाह, ठीक है। Ali Shah he was the seventh ruler of Shahmiri dynasty and he reigned between 1413 and 1420, यानी कि तकरीबन 7-8 साल इन्होंने हुकूमत की। किन्होंने, अली शाह ने, he was the son of Sultan Sikandar. Ali Shah को हराया किसने, अपने ही भाई ने, सुल्तान जैनुल आबिदीन ने। कहाँ पे, थाना में, with the help of Jasrath Khokhar, ठीक है। जसरत खोखर की हेल्प से सुल्तान जैनुल आबिदीन ने किसको हर-, हराया, अली शाह को हराया, and Sultan Zainul Abidin was made the king of Kashmir. और हिस्ट्री की किताबों में ये कहा जाता है कि जो अली शाह है, मतलब इन, इनके मतलब डिफीट के बाद मतलब इनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है। कुछ हिस्टोरियंस ये लिखते हैं कि इनको बंदी बनाया गया और ये जेल में ही मर गए, और कुछ ये मानते हैं कि जो जसरत खोखर थे इन्होंने ही अली शाह को मतलब मारा, मतलब, मतलब ही किल्ड अली शाह, ठीक है। Some historians believe that Ali Shah died in captivity, while some believe that he was put to death by Khokhar, ठीक है। इसके बाद आए जैनुल आबिदीन, ये भी किसके बेटे थे, सुल्तान सिकंदर के। He was the eighth sultan of Kashmir and इन, इनको अपने सब्जेक्ट्स किस नाम से बुलाते थे, बुड़शाह या बड़शाह, यानी कि ग्रेट किंग। और इन्होंने कश्मीर पे रूल किया है फ्रॉम 1420 से लेकर 1470 तक, ठीक है। और जैनुल आबिदीन को बहुत टॉलरेंट लीडर माना जाता है, ठीक है, because he called back the Hindus, जिनने कश्मीर छोड़ा था उनको वापस बुलाया और उनको बोला कि आप यहाँ पे अपने रिलीजियस प्लेसेस कंस्ट्रक्ट कर सकते हो, ठीक है। और जो रिलीजियस टैक्स था जिजिया उसको भी अबॉलिश किया, ठीक है। और जो हैंडीक्राफ्ट है या कॉपर वेयर है या जो कारपेट वीविंग है ये फ्लरिश हुई during the reign of Zainul Abidin, ठीक है। जैनुल आबिदीन ने खुद, अ, क्राफ्ट्समैन बुलाए थे, कहाँ से, पर्शिया से, जो यहाँ के लोकल्स हैं उनको ट्रेन करने के लिए, किसमें, एक ये जो कारपेट वीविंग है इसमें, जो ये कॉपर वेयर है उसको बनाने में, और जो हैंडीक्राफ्ट्स हैं उनको भी बनाने में, ठीक है।
और जैनुल आबिदीन को he is called as Akbar of Kashmir और उनको शाहजहां ऑफ कश्मीर भी कभी-कभी बुलाया जाता है, ठीक है। इनका दूसरा नाम है शाही खान। एंड ये जो इनके फादर ने जामिया मस्जिद श्रीनगर में बनवाई, सुल्तान जैनुल आबिदीन ने उस मस्जिद को एनलार्ज किया, यानी कि उसको एक्सटेंड किया, ठीक है, और, और बड़ा किया। All right. Zainul Abidin at the request of Brahmin courtiers who had great influence on him established a langar on the lines of Bulbul Langar at the bank of Dal Lake for yogis, जिसका नाम था जोगी लंकर, ठीक है। अभी मैंने कुछ टाइम पहले ही आपको बोला कि रिंचना एक फ्यूजिटिव यानी कि तिब्बत से भागे हुए एक प्रिंस थे, इन्होंने कश्मीर पे तीन साल रूल किया और and Rinchana accepted Islam because he was influenced by Bulbul Shah. And Islam accept करने के बाद रिंचना ने क्या नाम लिया, इन्होंने अपना नाम रखा मलिक सदरुद्दीन शाह, मलिक सदरुद्दीन शाह, मलिक सदरुद्दीन शाह, ठीक है। और इन्होंने एक खानका बनवाई किन के लिए, बुलबुल शाह के लिए, और एक लंगर खाना भी बनवाया उसके पास में ही, जहां पे गरीबों के लिए और जो ट्रैवलर्स हैं उनको फ्री में खाना मिलता था, ठीक है, यानी कि लंगर खाना, लंगर खाना। इस लंगर को डिस्टॉर्ट किया गया, मतलब with the course of time this word got distorted, और इस वर्ड का नाम, इस वर्ड का, इस वर्ड का बन गया, क्या बन गया, इस वर्ड का बन गया लंकर। अगर आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा है Lankar is a distorted version of the Persian word langar, यानी कि पर्शियन वर्ड लंगर, लंकर उसी का डिस्टॉर्शन, डिस्टॉर्टेड वर्जन है, ठीक है। कश-, और श्रीनगर में दो लंगर हैं, एक है बुलबुल लंकर और दूसरा है जोगी लंकर। जोगी लंकर को एस्टैब्लिश किया जैनुल आबिदीन ने at the request of his Brahmin courtiers, ठीक है। और जो बुलबुल लंकर है इसको एस्टैब्लिश किया रिंचना या मलिक सदरुद्दीन शाह, <clears throat> जो कि एक टिबेटन, जो कि एक फ्यूजिटिव टिबेटन प्रिंस थे, जिन्होंने कश्मीर में तीन साल तक रूल किया है, ठीक है। और Bulbul Lankar it is located between Ali Kadal and Nawai Kadal, ठीक है, नवल कदल। और जो, अ, योगी, जोगी लंकर है, it is situated in Rainawari Srinagar. Jogi Lankar is located in Rainawari Srinagar, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
ये भी माना जाता है कि ट्रेड, एग्रीकल्चर, हैंडीक्राफ्ट जैसा मैंने अभी बताया, art, literature, architecture, it witnessed unprecedented growth during Shahmiri dynasty, specially during Zainul Abidin reign. ठीक है, और बहुत translation works were carried out during the during the rule of Shahmiri dynasty. ठीक है, जो हमने पहले देखा कि translation of a portion of Rajatarangini was carried out in Persian at the behest of या या on the orders of Zainul Abidin, और ज़ैनुल आबिदीन ने उसका नाम रखा था बहरुल अस्मार और द सी ऑफ टेल्स। और अकबर ने फिर बाद में मुल्ला अब्दुल कयूम बदायूनी से उस वर्जन को रिवाइज करने के लिए बोला था। ठीक है, और जोना राजा, उन्होंने भी ज़ैनुल आबिदीन के टाइम पे एक बुक लिखी थी जिसका नाम उन्होंने रखा था द्वितीय राज तरंगिनी। ठीक है, श्रीवर ने क्या क्या लिख, क्या लिखा था? श्रीवर पंडिता ने लिखा था तृतीय राज तरंगिनी। और जो साका थे उन्होंने क्या लिखा था? उन्होंने लिखा था चतुर्थ राज तरंगिनी। ठीक है, आपको भूलना नहीं है, आपको रिवाइज करना है बिकॉज ये सारे पॉइंट्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जो लास्ट रूलर हैं शाहमीरी डायनास्टी के, उनका नाम था हबीब शाह। वो एक इनकॉम्पिटेंट पर्सन थे और उनको अपने ही मिलिट्री कमांडर ने ओवरथ्रो किया जिनका नाम था गाजी चक। ठीक है, ओवरथ्रो करने के बाद जो गाजी चक है, he became the king of Kashmir and laid the foundation of Chak dynasty in Kashmir. ठीक है, अभी हमने देखा कि it was Ghazi Khan who laid the foundation of Chak dynasty in Kashmir because he removed whom? He removed Habib Shah. Last Shahmiri ruler was Habib Shah and he was overthrown by Ghazi Khan. Ghazi Khan was his military commander. ठीक है, and Ghazi Khan laid the foundation of Chak dynasty in Kashmir. ठीक है, एंड जो ये चक रूल है, it became it began in 1561 till 1587 when Mughal emperor, कुछ बुक्स लिखती हैं 1586 एंड कुछ जगह पे लिखा है 1587। ठीक है, और इसमें 1586 या 1587 में Mughal emperor Jalaluddin Akbar he conquered Kashmir. ठीक है, और ये चक्स कौन थे? दे वर ओरिजिनली दर्दस, यानी कि दो ये रेजिडेंट्स थे गिलगित हुंजा एरिया के, जो गिलगित बाल्टिस्तान अभी पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेट कश्मीर में आता है, वहीं से ये चक्स थे। ठीक है, and they settled in Kashmir during the reign of Shahmir. ठीक है, यानी कि सुल्तान शमसुद्दीन के टाइम पे ये कश्मीर आए थे। ठीक है, एंड <coughs> ये जो चक्स हैं they are famous for successfully resisting the attempts of Zahiruddin Muhammad Babur and his son Humayun to annex Kashmir. Babur ने भी अटेम्प्ट किया था कश्मीर को एनेक्स करने के लिए और हुमायूं ने भी अटेम्प्ट किया था कश्मीर को एनेक्स करने के लिए, लेकिन दोनों अटैक्स को किसने सक्सेसफुली रेजिस्ट किया? चक्स ने। ठीक है, ये हम अभी आगे देखेंगे कि चक्स ने कैसे रेजिस्ट किया attacks of Babur, Humayun and other Mughal emperors. और चक डायनास्टी में सबसे जो इंपॉर्टेंट किंग है उनका नाम था यूसुफ शाह चक। ठीक है, और ये भी माना जाता है कि Chak dynasty was the first Shia dynasty to rule over any part of northern India. Northern India के किसी भी पार्ट पे चक डायनास्टी जो है वो है वो पहली शिया डायनास्टी थी। ठीक है, और ये जो चक डायनास्टी है इन्होंने काफ़ी बड़ा रोल प्ले किया है जो जो मुस्लिम्स के जो दो बड़े ग्रुप्स हैं, एक है सुन्नी मुस्लिम्स और दूसरा है शिया मुस्लिम्स। ये जो शिया, जो शीज़म है कश्मीर में, इसको फैलाने में, एक्सपेंड करने में चक्स का बहुत बड़ा हाथ रहा है। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। जो चक डायनास्टी के रूलर्स थे उनमें एक था गाजी चक, एक हुसैन शाह चक, एक अली शाह चक, एक यूसुफ शाह चक एंड लास्ट में याकूब शाह चक। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट इसमें कौन है? यूसुफ शाह चक। ठीक है, उसको ही हम देखेंगे। Yusuf Shah Chak, he was the last native king of Kashmir, यानी कि कश्मीर का जो बादशाह था लास्ट, मतलब यहीं का, यहीं का रहने वाला बादशाह वो था कौन? कौन? सुल्तान यूसुफ शाह चक। ठीक है, और ये माना जाता है कि he was only 35 years old when he ascended the throne in 1580। ठीक है, और जब ये गद्दी पे बैठे कुछ ही टाइम बाद मतलब जो वॉर है उसके असर दिखने लगे। ठीक है, बिकॉज जो मुगल एम्परर अकबर है उनकी जो आर्मी है it was knocking at the gates of Kashmir, because बहुत बार इससे पहले ये कश्मीर को एनेक्स करने के लिए आए थे, इनके पूर्वज आए थे, मतलब बाबर आए थे, हुमायूं आए थे, और उसके बाद बाबर के जो कज़न आए थे मिर्ज़ा दुगलत, मतलब बहुत बार वो आए थे मुगल्स यहाँ पे, लेकिन कश्मीर को एनेक्स नहीं कर पाए थे। उस सब का बदला लेने के लिए जो मुगल एम्परर अकबर हैं उनकी जैसे ही यूसुफ शाह चक ने गद्दी संभाली, army of the Mughal emperor was knocking at the gates of Kashmir because they wanted to avenge the death they had suffered two decades ago when people of the Kashmir under Ghazi Khan had repulsed their attack and pushed them far beyond the frontiers of their homeland. जैसा कि अभी हमने देखा बाबर के टाइम पे भी कश्मीर पे हमला हुआ, हुमायूं के टाइम पे भी, और आगे हम देखेंगे कि मुगल एम्पायर बाबर, उनके कज़न थे दुगलत, उन्होंने भी कश्मीर पे अटैक किया था। अकबर ने भी दो तीन बार अटैक किया था। दो तीन बार अटैक करने के बाद ही was successful in conquering Kashmir, ठीक है। लेकिन अब हमने ये देखा कि जब Yusuf Shah Chak when he ascended the throne, war clouds were already gathering, ठीक है, because the army of the Mughal emperor Akbar was knocking at the gates of Kashmir. लेकिन Yusuf Shah Chak he was undaunted and he rose to the occasion, ठीक है। जब 1586 में मुगल्स ने एक फुल स्केल अटैक कश्मीर पे लॉन्च किया, Yusuf Shah Chak he offered stiff resistance to the invading armies of Mughals, ठीक है। एक बैटल हुआ, जो मुगल आर्मी है ये नंबर में काफ़ी ज़्यादा थी और बहुत स्किलफुल थी in the art of war, लेकिन जो कश्मीरीज थे मतलब उनका उनका ये मुकाबला नहीं कर पाए, ठीक है। इन्होंने अपना जो किंग था यूसुफ शाह चक उसको सपोर्ट किया और उन्होंने मुगल्स को हराया, ठीक है। और अब जब मुगल्स को लगा कि हम वार वार से कश्मीर को, कश्मीर मतलब कश्मीर को नहीं हड़प सकते हैं, उन्होंने क्या किया, they thought of a trick. उन्होंने क्या किया, मुगल एम्पायर अकबर ने दावत दे दी किसको, यूसुफ शाह चक को। ये बोला कि आप इंपीरियल कोर्ट आ जाओ आगरा में, हम पीस ट्रीटी साइन करेंगे, ठीक है। लेकिन जो हब्बा खातून है, हब्बा खातून जो है, इनको मतलब शक हो गया था, भनक लग गई थी कि अकबर मतलब यूसुफ शाह चक को धोखा दे देंगे। इन्होंने बहुत मतलब कन्विंस किया था, यूसुफ शाह कन्विंस करने की कोशिश की थी यूसुफ शाह चक को, आप वहाँ मत जाओ because Akbar पे भरोसा नहीं है, अकबर पे भरोसा मत करो। लेकिन मतलब जो यूसुफ शाह चक है, he wanted to spare his people from suffering, मतलब वो नहीं चाहते थे कि मेरे लोग फिर से एक वॉर का हिस्सा बने, because war causes devastation, and इसलिए he accepted the invitation of Akbar and he went to Agra. और आगरा में क्या हुआ, अकबर ने इसको दबोच लिया and he was held in captivity by Akbar, ठीक है। अकबर ने इसको जेल में डाल दिया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हुआ ये कि दिसंबर 1587 में यूसुफ शाह चक को कहाँ भेज दिया गया, जलाए वतन किया गया, कहाँ, बिहार। और वहां पे उसको थोड़ी बहुत जागीर दे, दे दी गई, कहाँ पे, बिस्वास में। कुछ टाइम बाद जो मुगल्स थे उन्होंने ज़बरदस्ती की किसको, यूसुफ शाह चक को, कि आप हमारे साथ आओ। जो मुगल की मुगल आर्मी है उनके साथ गए Yusuf Shah Chak and they conquered Orissa in 1592।
जो जगन्नाथपुरी है उड़ीसा में एक जगह है, ठीक है, ये जो सुल्तान ऑफ कश्मीर यूसुफ शाह चक, he died on September 22 1592 और इसकी body it was carried back to Biswas Biswak Bihar where it was buried, ठीक है, ऑन ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर 1592। और ये बिलीव किया जाता है कि जब यूसुफ शाह चक मतलब उनको जलाए वतन किया गया बिहार, मुगल एम्पायर अकबर ने, वो बहुत मिस करते थे किसको, सोसाइटी ऑफ पोइट्स, बिकॉज इनके कोर्ट में हमेशा पोइट्स रहते थे, स्कॉलर्स रहते थे और म्यूजिशियंस रहते थे। लेकिन सबसे ज़्यादा ये किसको मिस करते थे? सबसे ज़्यादा ये अपनी बिलाउड क्वीन जिनका नाम था हब्बा खातून, या पहले जिनका नाम हुआ करता था जून, उनको बहुत मिस करते थे, ठीक है। और जब <clears throat> ये जो हब्बा खातून है, she was daughter of a peasant of a of the village of Chandhara Pulwama, Pulwa Pampore. Pampore में एक गांव है जिसका नाम है चंधारा, वहाँ पे एक मतलब फार्मर थे, उनकी बेटी थी हब्बा खातून, या जिनका पहले नाम हुआ करता था जून। और जब यूसुफ शाह चक को मुगल एम्पायर अकबर ने मतलब इम्प्रिजन किया और उसके बाद जलाए वतन किया बिहार, उसके बाद कभी वापस नहीं आने दिया। कहते हैं कि हब्बा खातून और यूसुफ शाह चक मतलब they they have suffered a lot, मतलब ये एक दूसरे के बगैर एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे एंड एक दूसरे के बगैर ये मतलब बहुत डिफ़िकल्ट वक्त गुजरा इनका, जो इन, ये सेपरेट हो गए, बहुत डिफ़िकल्ट वक्त गुजरा। और ये जो हब्बा खातून है, इनका जो पहला हस्बैंड था वो ड्रंकार्ड था और इसको बहुत मारता था। और उसके बाद हब्बा खातून आई थिंक घर से आई थिंक भाग गई थी या कुछ हुआ था, एंड फिर यूसुफ शाह चक को एक बार ये मिल गई थी, देखा था इसको एंड पहली नज़र में प्यार हो गया था, लव एट फर्स्ट साइट। उसके बाद Yusuf Shah Chak became the king of Kashmir and इनके बीच में बहुत प्यार था। जब मुगल एम्पायर अकबर ने यूसुफ शाह चक के साथ धोखा किया तो हब्बा खातून उनकी याद में बहुत सारे सॉन्ग्स गाती थी। एक दो सॉन्ग आई थिंक, एक सॉन्ग है बहुत फेमस सॉन्ग है, <clears throat> वो है हब्बा खातून का सॉन्ग है, वो है मे कर चे कित पोश दसवाने छाव मेन दाने पोश। इसका एक और स्टेंजा है, बह छसै ज़मीन तो ژٕ छुक आसमाने सीरस छुक सरपोश मे हाव कर चे कित पोश दसवाने छाव मेन दाने पोश। ये Habba Khatoon she used to sing these songs in separation of her lover जो कि थे यूसुफ शाह चक। एक और सॉन्ग मुझे हब्बा खातून का याद आ रहा है, वो है चुल्हमा रोशे रोशे वलो म्यानि पोशे मदनो। ये भी हब्बा खातून ने लिखा है, मतलब गाया है।
Because she was a poetess and a musician, ठीक है। और उन्होंने सेपरेशन में, मतलब अपने लवर की सेपरेशन में बहुत सारे सॉन्ग्स गाए भी हैं और लिखे भी हैं, ठीक है। और यूसुफ शाह चक जो हैं, इन्होंने हब्बा खातून के लिए बहुत सारे रिजॉर्ट्स बनवाए थे गुलमर्ग, जिन जिसका पहले नाम हुआ करता था गौरी गौरी मार्ग, लेकिन यूसुफ शाह चक ने उसका नाम किया था कि क्या, गुलमर्ग। सोना मर्ग भी किसके लिए बनवाया गया था? हब्बा खातून के लिए। किसने? यूसुफ शाह चक ने। और कुछ और ब्यूटीफुल स्पॉट्स भी हब्बा खातून के लिए बनवाए गए थे, ठीक है। इसीलिए मतलब ये जो मतलब सेपरेशन है यूसुफ शाह चक को इसी चीज़ ने बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर खाया। And he died on twenty second September fifteen hundred eighty two, ठीक है, कहाँ पे? जगन्नाथपुरी में। And he was buried in Bisrakh, जो कि है बिहार में, ठीक है। अगर आप ये इमेज यहाँ पे देख सकते हो, ये हिंदुस्तान टाइम्स, ये द हिंदू की न्यूज़ है। Forgotten in the in a field far away, grave of an exiled Kashmiri king lies in ruins in Bihar. ये यहाँ पे अगर आप ग्रेव देखोगे, ये है <clears throat> ये है यूसुफ शाह चक का ग्रेव, ठीक है। और जो हब्बा खातून है, she is buried in Atwajan Srinagar, ठीक है। आई थिंक ये lecture already one hour and thirty minutes को हो गया। We will stop this lecture here and we will continue this lecture in our next video, ठीक है। और मेरा आई थिंक गला भी बैठ गया, तो guys take care and I am sure that you must have enjoyed this video. ये वीडियो मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था बिकॉज इसमें मटेरियल भी बहुत ज़्यादा है और इसमें कंटेंट भी बहुत ज़्यादा है और इसमें आई थिंक टाइम भी बहुत ज़्यादा हो गया और मेरा गला भी बैठ गया। तो take care and I hope to see you guys in my next video very soon. फ़ी अमानिल्लाह।